नमस्कार तोसर रॉयल कॉर्ण यूट्यूब चैनल में मैं इश्वर सानप आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों CSI निरी के तरफ से आपर ओपिशन नोटिपेकिशन निकल चुका है वेकेंसिस के बारे में आप PGO या तो फिर ग्रैजूट हो कॉन से भी एक सब्जे दे सकते हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर हमारे रॉयल कॉर्ण यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और बेल आइकों को दपा दिजेगा इसे नए नए वीडियो के नोटिपिकिशन आपको मिलते रहेंगे तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो तो दोस्तों हम लोग आज चुके से असायर नेरे के ऑफिशल वेबसेट के ऊपर वेबसेट के लिंक में ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी दिया है आप वहापे क्लिक करके डिरेकली इस वाले पेच पर आज जाओगे तो य शुरू करते हैं आगे का उडियो तो दोस्तों यहापर देख सकते हो आप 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 का उलाइन इंट्रिवे आप रहोने वाला है अड़र्टाइजमेंट नमबर आप देख सकते हो इसको क्लियर ठीक से आपर देख लेना आप लोग यहापर दिया हुआ है यहाँ तो चार पास यहां पर advertisement number है आप ठीक से देख लेना आप कुन से पोस्ट के लिए apply कर रहे हो तो दोस्तों सबसे पिले आप पहले पोस्ट पर vacancy निकलिए है project associate का नंबर आप पोस्ट जो है चार पोस्ट पर आपर vacancy निकलिए है आप बिटेक किया हो बीए हो इन्वर्मेंटल और सिविल इंजिनेरिंग में और मसी इन्वर्मेंटल साइंस में किया हो तो भी यह पर apply कर सकते हो job required भी यह पर दियावा है data collection water health and weather conducting social survey यह पर दियावा है basic water quality parameters यह अपड़ लेना बाक्की का इस लिमिट जो है 35 का यह पर इस लिमिट दिया हुआ है 35 के नीचे आपका यह पर होना चाहिए salary scale के अगर बात करें तो 31,000 रुपए आपको यह पर basic pay यह पर मिलेगा प्लस HR अलग से आपको मिलेगा 5000 रुपए तो HR यह आपको मिल जाएगा सेकंड नंबर का जो पोस्ट है दोस्तों प्रोजेक्ट अस्वेसेट का है एक पोस्ट पर टोटल यह पर वैकेसी है MSC in environmental science with minimum 2 years work experience in technical or scientific service और B.E.B. Tech, B.E. Civil environmental engineering with minimum 2 years experience in technical or scientific service यह वाला qualification अगर आपके पास है तो यहापर आप अपलाई कर सकते हो आपको जो है project management and supervision data collection and analysis data inspection and virtualization का यहापर आपको काम पर्क करना पड़ेगा 35 साल के नीचे आपका यहापर एज होना चाहिए 35,000 रुपए आपको यहापर salary मिलेगी प्लस HR या अलग से आपको यहापर मिलने वाला है कोई भी fee charges वेकर आपको यहापर लगने वाले नहीं है directly यहापर आपको apply कर देना है online official website के उपर और online ही आपका यहापर interview होने वाला है interview होने से पहले आपको यहापर email के तुरू बता दिया जाएगा दोस्ता हम लोग आ चुक है second number का जो advertisement number है आप देख लेना second number के video के उपर हम लोग आ चुके है तो यहापर जो vacancy है project assistant की vacancy है total 10 post पर यहापर vacancy निकले वी है अपने BAC किया हो यहापर botany, microbiology, chemistry, physics, environmental science, geology, agri, soil science में किया हो तो भी यहापर आप अपलाई कर सकते हो कौन से पर एक आपके पास qualification हो तो यहापर अपलाई कर सकते हो आपका जो upper age limit यहापर दिया हुआ है पचास साल का यहापर दिया हुआ है job description भी यहापर दिया हुआ है field visit, survey and sample collection, air, noise, water, planton, samples, soil आपको यहापर sample collect करने का काम यहापर दिया गया हुआ है salary आपको अगर path करें तो 20,000 रुपए आपको यहापर basic payment plus HR आपको 5000 रुपए आपको 5000 रुपए आपको 5000 रुपए आपको 5000 रुपए आपको यहापर मिल जाएगा 35 साल के नीचे आपका यहापर age होना चाहिए यहापर same आपको work दिया हुआ है field survey और sample collecting का यहापर work रहेगा 25,000 रुपए आपको basic salary मिलेगा plus HR आपको यहापर अलग से मिलेगा आपको भी online apply करना है और online ही आपको यहापर interview होने वाला है तो दोस्तों बाकी के पीडियाप से आपर open नहीं हो रहे है अभी तो बाकी के हम लोग जो पीडियाप है open होने के बाद next video में देखेंगे आज का वीडियो को आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like और share जरूर कीजएगा और चैनल को subscribe कीजएगा तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे नहीं वार्ली वीडियो में उसके पहले आपको अगर कोई भी प्रॉल्म आता है अपला करते समय तो आप मुझे description box में पूछ सकते हो तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे next वीडियो में धन्यबत दूस्त